हम दोस्तों को हमारे इस चैनल amlyat hikmat aur science पर वेलकम। दोस्तों, हमने एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की थी कि अगर किसी भाई को खुदा न करे किसी पागल कुत्ते ने काटा हो, चाहे वो बचपन में काटा हो या चाहे अनकरीब किसी पोजीशन में काटा हो और उसकी हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी हो और डॉक्टर्स जो हैं वैक्सीन भी ना लगाएं उसको, यानी कि वो बिल्कुल last stage पर हो, तो डॉक्टर भी उसको जब लाइलाज करके रवाना कर दें तो क्या उसका आखिरी इलाज है? और उस हवाले से हमने एक मुकम्मल नुस्खा भी अपलोड किया है कि उस इंसान की जान बचाई जा सकती है, कोई भी लाइलाज मर्ज़ नहीं है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख लें। तो उस हवाले से हमारे एक दोस्त ने सवाल पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम जी मोहतरम, पूछते हैं कि आधा ग्राम कुचले का पाउडर साथ और क्या मिलाना है? मतलब कि उनके कहने का मतलब है कि आधा ग्राम कुचले के पाउडर के साथ और क्या मिलाना है और क्या वो चीज़ ठीक है, बेहतर है, इस्तेमाल करवानी चाहिए? और पूछते हैं कि कोई परहेज़ वगैरह तो नहीं है, बराए मेहरबानी रहनुमाई फ़रमाएँ। तो हम उस्ताद साहब से पूछेंगे इस हवाले से इसका जवाब।
अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, ये बहुत तजुर्बा किया हुआ फार्मूला आपको हमने दिया है। ये ऐसा वैसा फार्मूला नहीं है, ये हमारा तजुर्बा किया हुआ है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इसको ये होती है अंजीर की तरह टिकिया, कुचले की टिकिया अंजीर की टिकिया के मानंद होती है। एक मरीज़ के लिए एक टिकिया काफ़ी है। अगर ज़्यादा बना कर रख दें तो ये सालों साल पड़ी रहे, ये ख़राब नहीं होती। अगर एक मरीज़ है तो उसके लिए एक टिक्की भी काफ़ी है। एक टिक्की जो पानी में डाल कर देखें, नीचे बैठ जाए, उसको निकाल कर सुखा दें, बिल्कुल खुश्क कर दें। खुश्क होने के बाद ये रेत पे, रेत में रखें, रेत पहले किसी बर्तन में रखें और ये टिक्की उसी रेत में रखें और नीचे आग दे दें। आप पिलास जो है ना, पकड़ भी कहते हैं, पिलास भी कहते हैं, वो दस मिनट के बाद वो पिलास से उठा कर इसको तोड़ कर देखें। ये साबित टिकिया होनी चाहिए, इसका बीज ना निकालें, ये साबित ही टिकिया होनी चाहिए। अब ये पिलास से इसको तोड़ कर देखें ये कड़क करेगा। अगर जब कड़क करे तो समझें कि ये दवाई पक चुकी है। अगर नरम रहे तो इसको दोबारा रेत पर रख दें। पिलास से पकड़ कर इसको ज़ोर देंगे, ज़ोर देने से ये कड़क करे, यानी बीज वाला जो हिस्सा है वो कड़क करके ये अब पक चुकी है। अब इसको निकालें, निकाल कर इसको खरल करें। खरल खरल करने के बाद इसमें जितना वज़न हो इतना गुड़ मिला दें। कोई सा गुड़ आम दुकान से ले लें, जितना इस टिक्की का वज़न है इस टिक्की के वज़न के बराबर आप गुड़ मिलाकर इसमें मिक्स करके, अगर यानी पागल कुत्ता काट गया हो तब भी ये चीज़ इस्तेमाल की जाती है, या आम कुत्ता काट जाए तब भी ये चीज़ इस्तेमाल की जा सकती। इस टिकिया में गुड़ मिलाकर इसके साथ ही से बना लें। अगर आदमी होश में है तो कैप्सूल में डालकर सात कैप्सूल भर दें। एक कैप्सूल रोज़ाना दूध के हमरा ले लें। अगर आम कुत्ता काट जाए तब भी, अगर पागल कुत्ता काट जाए तब भी एक कैप्सूल रोज़ाना इसको दूध के साथ दिया करें सात दिन तक। ये ज़िंदगी भर ये इसको ये बीमारी नहीं होगी। इसमें क्या होता है कि ये कुत्ते वाले जरासीम है ना, कुत्ते वाले जरासीम इंसान में आ जाते हैं, वो कुत्ते वाले जरासीम मर जाते हैं। बस इंसान को ये कुत्ते वाले जरासीम कभी तंग नहीं करें। अगर पागल हो गया है तब भी एक टिक्की के साथ हिस्से बनाए या इतना गुड़ मिलाकर गुड़ मिलाकर टिकिया बना ले, कैप्सूल बना ले, गोली बना ले, किसी तरीके से पागल आदमी को भी खिला देंगे। इसमें कोई और आदमी ना खाए। ये बात है कि जिसको कुत्ता ना काटा हो वो आदमी न खाए, क्योंकि उसमें कुत्ते वाले जरासीम नहीं है। अगर ऐसे खिला दी जाएगी तो ये इंसान मर जाएगा, इसीलिए उसी को ये दवाई खिलाई जाएगी जिसको आम कुत्ता काट जाए या पागल कुत्ता काट जाए, बस उसी के लिए। और जानवर को भी नहीं देनी है, जानवर को खिलाओगे तो जानवर भी मर जाएगा। ये याद रखें, जहन में रखें, आप बहुत एहतियात करें। इसमें कोई परहेज़ वगैरह नहीं है, कोई परहेज़ नहीं। पागल हो चुका हो आदमी तब भी ये फ़ायदा करेगी। पागल होने से पहले ये दवाई इस्तेमाल कर देंगे तो पागल होगा भी नहीं। अभी ये आपका सवाल का जवाब आपको मिल गया, उम्मीद है कि समझ जाएंगे।
उम्मीद है कि आपके सवाल का जवाब आपको मिल चुका होगा। मज़ीद रहनुमाई के लिए आप कमेंट्स कर सकते हैं। मिलते हैं अगली कीमती वीडियो में।